नमस्कार। Gaseous State का जो हमारा अगला जो टॉपिक है, पिछले टॉपिक में मैंने वांडरवाल इक्वेशन को डिस्कस किया था। ये टॉपिक आज का जो टॉपिक है हमारा वो है कि क्रिटिकल फिनोमिना, कि क्रांतिक परिघटना किस तरह से Gaseous State में देखने को मिलती है। सामान्यतः उच्च ताप और निम्न ताप पर गैसों के अणु स्वतंत्र रूप से सभी दिशाओं में रेंडमली मूवमेंट करते हैं, लेकिन ताप कम होने पर अणु की गतिज ऊर्जा कम होती है और साथ ही दाब बढ़ने पर गैस के अणु के मध्य दूरियाँ कम होती है, परस्पर आकर्षण बल बढ़ जाता है, जिसके फलस्वरूप जिसके फलस्वरूप गैस कैसे होती है, द्रव अवस्था में परिवर्तित होने लगती है। इस प्रकार कम ताप पर अधिक दाब पर गैसों को द्रवित किया जा सकता है, मानी कि इसको लिक्विड स्टेट में परिवर्तित किया जा सकता है। प्रत्येक गैस के लिए एक विशिष्ट ताप होता है जिस पर जिससे अधिक ताप पर वो उस गैस का द्रवीकरण केवल दाब बढ़ाने पर नहीं किया जा सकता। एक विशिष्ट ताप जो होता है जिसको बोलते हैं हम क्रिटिकल टेम्परेचर यानी क्रांतिक ताप, उस ताप के ऊपर ही वो द्रवित होती है, उसके बाद में द्रवित नहीं होती है। विभिन्न गैसों के लिए इसका मान भिन्न भिन्न होता है। इस क्रांतिक ताप में किसी गैस को वह न्यूनतम दाब जिस पर गैस को द्रवित किया जा सके, क्रांतिक दाब, अब जो ताप पर टेम्परेचर तो क्रिटिकल टेम्परेचर और प्रेशर है तो क्रिटिकल प्रेशर। किसी गैस की क्रांतिक ताप और क्रांतिक दाब उस गैस के एक मोल का आयतन, क्रांतिक आयतन और क्रांतिक अवस्था में गैस के एक मोल आयतन की संहति को क्रांतिक डेंसिटी मानी क्रांतिक घनत्व कहते हैं। ऐसी अवस्था में अणु व गैसीय प्रवस्था में विभेद करना मुश्किल होता है। इस घटना को क्रांतिक फिनोमिना कहते हैं। जब ये पता नहीं लगता कि ये गैस एक द्रव है तो उसको बोलते हैं फिनोमिना। तो यहाँ पर हम कहते हैं टीसी, पीसी, वीसी मानी क्रांतिक ताप, क्रांतिक दाब और क्रांतिक आयतन। इसे सम्मिलित रूप से इस फिनोमिना को जो बोलते हैं TC, PC, VC critical phenomena या क्रिटिकल कांस्टेंट जो है उसको सबको मिला करके हम क्या बोलते हैं, ये घटना जो होती है उसको क्रिटिकल फिनोमिना कहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड के लिए टीसी, पीसी, वीसी की वैल्यू को बात करें तो इकतीस डिग्री सेंटीग्रेड, बहत्तर पॉइंट नौ एटीएम एम जो टेम्परेचर इसका वो होगा आपका पास में प्रेशर होगा और 940 एम एम प्रति मोल इसका क्या होगा, प्रेशर होगा। ये जनरली गैस की क्रांतिक ताप और क्रांतिक दाब की मात्रा पर निर्भर नहीं करता है, ये क्रांतिक आयतन की मात्रा पर निर्भर करता है। अब क्रांतिक स्थिरांक को कैसे हम एक्सपेरिमेंटली निकाल सकते हैं, experimental determination of critical constant. क्रांतिक स्थिरांक को प्रायोगिक रूप से इस सिद्धांत के आधारित होता है कि गैस के द्रवीकरण की अवस्था में उसकी वाष्प और द्रव घनत्व समान हो जाते हैं। इस प्रकार गैस और द्रव अवस्था विभेद नहीं किया जा सकता। क्रांतिक स्थिरांक का प्रायोगिक निर्धारण जो इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा किया गया, इसको कार्डिक डी लॉ नाम के साइंटिस्ट ने इसको डिस्कस किया। इसके यू आकार की ट्यूब होती है, ये देखिए आप, इसमें वायु भरी है, इसमें मैनोमीटर लगा हुआ है प्रेशर नोट करने के लिए, उसमें कवच बने बना हुआ वाष्प जारी है, द्रव भरा हुआ है, ये इस तरह से यहाँ से दिया जाता है और यहाँ से वापस बाहर निकलती है।
तो मोटी नली होती है, इसके सिरे पर बल्ब होता है, बल्ब के द्रव भरा रहता है जिसमें कि यू आकार का पारा भर दिया जाता है। पारे के ऊपर वायु होती है, एक सिरे को सिरे को बंद कर दिया जाता है, मैनोमीटर की तरह कार्य करता है। नली में बल्ब वाले सिरे पर ताप स्थायी रख देते हैं, गर्म जल प्रवाहित होने पर गर्म किया जाता है। ताप स्थायी में लगे थर्मामीटर की सहायता से ताप का मापन किया जा सकता है। ताप बढ़ने के कारण द्रव गर्म होता है, वाष्प अवस्था में परिवर्तित होता है और एक ऐसी अवस्था आती है जब द्रव और गैस के मध्य भेद करना संभव नहीं होता है और वो जो घटना होती है उसी को बोलते हैं क्रिटिकल फिनोमिना। इस ताप पर पाठ्यांक थर्मामीटर के द्वारा ज्ञात कर लिया, इसे मैनोमीटर द्वारा प्रेशर ज्ञात कर दिया। इस बल्ब में धीरे धीरे ठंडा करते हैं तो द्रव गैस की पृथक पृथक सतह दिखने लग जाती है। इस पर ताप और ताप और संगत दाब के लिए ज्ञात कर लेते हैं। दोनों पाठ्यांकों को टीसी, पीसी और वीसी की वैल्यू हम द्वारा ज्ञात कर ली जाती है। एक मोल गैस का आयतन माप कर सही क्रांतिक आयतन वीसी ज्ञात नहीं किया जा सकता है क्योंकि ताप और दाब थोड़े परिवर्तन से आयतन में अधिक परिवर्तित कर देते हैं। क्रांतिक आयतन की निर्धारण औसत घनत्व ज्ञात करके किया जाता है। ये विधि केलिटेट और मेथाइल्स के प्रेक्षण माने कि साइंटिस्ट ने प्रेक्षण, इसलिए इसमें किसी द्रव को संतृप्त अवस्था में घनत्व के मध्य मानों में संगत ताप के विरुद्ध आलेखित किया जाता है तो एक सरल रेखा डीसी रेखा प्राप्त होती है। इसे सरल रेखा को रेखीय व्यास का नियम भी कहते हैं, लीनियर रेक्टेंगल डायमीटर का नियम भी फॉलो होता है। ये सरल रेखीय व्यास माने ए बी के बिंदु सी पर काटती है और इस तरह से कह सकते हैं एसी संतृप्त घनत्व और एसी घनत्व के ताप में परिवर्तन दर्शाता है। क्रांतिक सी बिंदु पर असंतृप्त माने असंतृप्त वाष्प घनत्व होता है। अतः क्रांतिक ताप के संगत घनत्व में क्रांतिक घनत्व कह दिया माने डीसी, इसमें जो डेंसिटी होती है उसको डीसी कह दिया। क्योंकि वक्र का सी तीक्ष्ण नहीं होता है इसलिए बिंदु सी को सही स्थिति का निर्धारण सरल रेखीय व्यास के नियम के उपयोग किया जाता है। क्रांतिक आयतन का मान गैस के अणु की क्रांतिक घनत्व डीसी का भाग देकर माने VC equal to M upon DC के द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। ये देखिए इस तरह का क्रांतिक ताप दाब का निर्धारण, ये यहाँ से ए से बी वाली फिनोमिना है, एक ये रेक्टेंगल हमने डाल दिया तो इस समय जो टेम्परेचर वो टीसी, इस समय जो बात करेंगे हम यहाँ पर ए से बी, बी की ओर मूवमेंट है और इस तरह ये बीच में होना चाहिए था, ये डेंसिटी, ये डी डेंसिटी होनी चाहिए थी इसकी, लेकिन ये इससे इसको बोलते हैं माध्य घनत्व, द्रव घनत्व, संतृप्त अवस्था, माने इस जगह ये यहाँ तो गैस है तो यहाँ द्रव, ये द्रव अवस्था, दोनों अवस्थाओं के बीच में ये देखने को मिलती है। इस फिनोमेना को बोलते हैं क्रिटिकल फिनोमिना। वास्तविक गैसों में जो बोलते हैं पीवी समतापीय वक्र की और रियल गैस के लिए समतापीय वक्र की बात करें तो इसके लिए जैसे बात की जाती है तो क्रांतिक बिंदु में एक निश्चित ताप पर किसी गैस का दाब और आयतन के मध्य ग्राफ खींचा जाता है तो वक्र प्राप्त होता है। इस तरह का वक्र ये अलग अलग गैसों के लिए ये सीधा प्राप्त, ये इस तरह का प्राप्त होता है। CO2 gas में दाब और में हुई आयतन के मध्य तापों को उल्लेखित किया जाता है कि आदर्श गैस में पीवी का मान स्थिर ताप पर आदर्श के बराबर होता है। समतापीय वक्र समकोणीय परि अति प्रलय के आकार के होते हैं।
कार्बन डाइऑक्साइड गैस समतापी वक्र है, क्यों, लेकिन वास्तविक गैसों के लिए इस प्रकार के वक्र प्राप्त नहीं होते हैं। इस यदि हम निम्न ताप पर एक मतलब की जिसको बोलते हैं तेरह पॉइंट एक डिग्री सेंटीग्रेड CO2 के लिए समतापी वक्र बनाए तो इस बारे में वक्र इस तरह का वक्र हमें देखने को मिलता है। ये CO2 के लिए जिग जिग मूवमेंट वाला इस तरह अड़तालीस डिग्री टेम्परेचर अलग अलग पे इसको किस तरह क्लेरिफाई कर सकते हैं कि H बिंदु पर CO2 gas अवस्था में होती है, H से L के बीच में दाब बढ़ने पर उसके आयतन में कमी होती है और गैस, ये गैस बाइल ताप, बाइल के नियम की पालना करती है। बिंदु L की बात करें जब गैस द्रवीकरण प्रारंभ हो जाता है और तंत्र में दो प्रवस्थाएं प्राप्त होती है। गैस के द्रवीकरण बिंदु J पर एक क्षैतिज रेखा के द्वारा प्रदर्शित होता है जो कि समान ताप और आयतन की कमी को दर्शाता है। बिंदु J पर केवल द्रव अवस्था पाई जाती है, इसके बाद दाब बढ़ाने पर आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होता है और उसको J के द्वारा, इसके द्वारा, तो इसे हम कह सकते हैं कि इसमें द्रव में असंपीड़नता का गुण दर्शाता है। कार्बन डाइऑक्साइड में 21.5 डिग्री सेंटीग्रेड पर समतापीय वक्र जो प्राप्त होता है, इसको अध्ययन से प्राप्त होता है, ताप बढ़ाने पर क्षैतिज भाग कम होता जाता है, मानी कि ग्राफ कर्व है वो नीचे की तरफ मूवमेंट लेगा। गैस का ताप इकतीस डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने पर क्षैतिज में एक बिंदु बी मात्र के रूप में रह जाता है और गैस ए से बी की ओर आदर्श व्यवहार प्रदर्शित करती है, किंतु बी पर आकर के द्रवित हो जाती है। पैंतीस पॉइंट पांच डिग्री सेंटीग्रेड व अड़तालीस पॉइंट एक डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गैस का दाब बढ़ाने पर आयतन में कमी होती है, अतः समकोणीय अति प्रलेवे समतापीय वक्र प्राप्त होता है। ये गैस के आचरण आदर्श गैस के समान होता है। क्योंकि CO2 gas इकतीस डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक ताप पर, जो अधिक ताप है उस पर द्रवित, जिसको बोलते हैं दाब पर द्रवीकरण नहीं होता है, अतः इसको क्रांतिक ताप कहते हैं। बिंदु बी पर संगत आयतन प्राप्त होता है। इस प्रकार से इस तरह समतापी वक्रों में क्षैतिज भाग में मिलने पर परवलयकार वक्र प्राप्त होता है, मानी इस तरह से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं। अब क्रांतिक पीसी, वीसी और टी की वैल्यू जो होती है वो हाइट सभी गैसों के लिए एक चार्ट के द्वारा हम लोग डिफाइन करते हैं टेबल के रूप में कि H2 के लिए, हीलियम के लिए, नाइट्रोजन के, ऑक्सीजन के लिए अलग अलग वैल्यू हमारे को देखने को मिलती है। धन्यवाद।